नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana. मैं हूं बेनजीर हाशमी। बुलेटिन में शुरुआत करेंगे पहले दिन भर की कुछ खास सुर्खियों के साथ, फिर बात करेंगे haryana की कुछ ताज़ा खबरों की। राजधानी दिल्ली में अगले 2 दिन में बारिश की उम्मीद जारी। उत्तराखंड, यूपी के कुछ इलाकों में इस हफ्ते हो सकती है वर्षा। फिर बिगड़ी दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल की तबीयत, शुगर लेवल हुआ डाउन। कुछ देर पहले ही सीबीआई ने केजरीवाल को किया था गिरफ्तार। लोकसभा में राहुल गांधी ने ओम बिरला को सदन का अध्यक्ष चुने जाने पर दी बधाई, साथ ही कहा सरकार के पास शक्ति है लेकिन विपक्ष जनता की आवाज है। अयोध्या में हुई भारी बारिश, घरों में घुसा पानी। वहीं 3 राज्यों में 10 लोगों की हुई मौत। एमपी समेत 21 राज्यों में आज तेज बारिश का अलर्ट जारी। अखिलेश यादव दिल्ली में आप नेता आतिशी से मिलने लोकनायक अस्पताल पहुंचे। दिल्ली जल संकट और haryana से पानी की आपूर्ति को लेकर अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल के दौरान तबीयत बिगड़ने के बाद 25 जून को कराया गया था आतिशी को आईसीयू में भर्ती। बात करें शेयर बाजार की तो लगातार दूसरे दिन ऑल टाइम हाई पर रहा शेयर बाजार। सेंसेक्स 78,721 और निफ्टी 23,882 पर पहुंचा। वहीं बात करें सोने चांदी की तो 230 रुपए गिरकर 72,000 रुपए पर आया, तो चांदी भी 1,000 रुपए की गिरावट के साथ 1 किलो 90,000 पर पहुंची। ये थी दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियां। अब बात करते हैं haryana की खास खबरों की। haryana के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी आज रोहतक में आयोजित एक कार्यक्रम में मुख्यमंत्री शहरी आवास योजना के अंतर्गत लाभार्थियों को 30-30 वर्ग गज के प्लॉट आवंटित किए और उन्होंने प्रमाण पत्र भी सौंपे। वहीं इसी बीच सैनी ने अपने संबोधन में कहा कि हर व्यक्ति का सपना होता है कि उसका अपना घर हो और आज उनका ये सपना पूरा हो रहा है। दरअसल haryana के मुख्यमंत्री नायब सैनी महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय के टैगोर सभागार में मुख्यमंत्री शहरी आवास योजना के तहत लाभार्थियों को 30-30 वर्ग गज के प्लॉट का आवंटन करने पहुंचे। बताते चले कि रोहतक में आयोजित राज्य स्तरीय कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ने रोहतक, झज्जर, जुलाना, सफीदो, गोहाना व रेवाड़ी के लाभार्थियों को आवंटित प्लॉट के प्रमाण पत्र वितरित किए, जबकि करनाल, पिंजौर, जगाधरी, महेंद्रगढ़, चरखी दादरी, फतेहाबाद, सिरसा के लाभार्थियों को ऑनलाइन वेब लिंक के माध्यम से आवंटन पत्र दिया जाएगा। साथ में ये भी बता दें कि haryana हाउसिंग फॉर ऑल विभाग के द्वारा प्रदेश के 14 जिलों के लाभार्थियों का चयन मुख्यमंत्री शहरी आवास योजना के तहत किया गया है। इस योजना के तहत शहरी अंत्योदय परिवार को 30-30 वर्ग गज के प्लॉट दिए गए।
भाजपा में शामिल तोशाम की विधायक एवं पूर्व मंत्री किरण चौधरी के खिलाफ दल बदल कानून के तहत कार्रवाई की मांग को लेकर कांग्रेस एक बार फिर विधानसभा स्पीकर के पास पहुंची है। दरअसल किरण चौधरी हाल ही में भाजपा में शामिल हुई हैं। केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल और मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी की मौजूदगी में भाजपा में शामिल होने के बाद किरण चौधरी भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से भी मिली थी, लेकिन उन्होंने कांग्रेस के विधायक पद से अभी तक इस्तीफा नहीं दिया है। आपको बता दें कि किरण के भाजपा में शामिल होने के अगले दिन विधानसभा स्पीकर को पत्र लिखकर किरण चौधरी की विधानसभा से सदस्यता रद्द करने की मांग की गई थी। विधानसभा स्पीकर द्वारा अभी तक किरण चौधरी, जजपा विधायक जोगीराम सिहाग और रामनिवास सुरजेखेड़ा की विधानसभा की सदस्यता रद्द करने पर कोई फैसला नहीं लिया गया है। बताते चले कि सोमवार को चंडीगढ़ में मौजूद पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने किरण चौधरी की सदस्यता रद्द कराने के लिए दोबारा स्पीकर को पत्र लिखने का संकेत दिया था। वहीं हुड्डा का कहना है कि किरण चौधरी अभी भी कांग्रेस की ही विधायक हैं। haryana में 10 लोकसभा सीटों में से 5 पर भाजपा की जीत और 5 पर हार को लेकर अनिल विज ने स्पष्ट राय जाहिर करते हुए कहा कि घायल शेर बहुत खूंखार होता है। हमारा एक एक कार्यकर्ता लोकसभा चुनाव की हार का बदला विधानसभा चुनाव में लेने के लिए तैयार है। दरअसल अंबाला छावनी के विधायक अनिल विज ने मीडिया से बातचीत में कहा कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह देश की राजनीति का चाणक्य हैं। haryana में अक्टूबर में होने वाले विधानसभा चुनाव के दौरान उनका मार्गदर्शन पार्टी के कार्यकर्ताओं को मिलेगा और अमित शाह के मार्गदर्शन में भाजपा haryana में तीसरी बार अपनी सरकार बनाएगी। वहीं किरण चौधरी और श्रुति चौधरी के भाजपा में आने से जुड़े सवाल पर अनिल विज ने राजनीतिक अंदाज में जवाब दिया और उन्होंने कहा कि ये देखने वाला विषय है कि किरण चौधरी और श्रुति चौधरी को भाजपा में लेकर आए या फिर अपने आप आए हैं, लेकिन इतना तय है कि किरण चौधरी अच्छी प्रखर वक्ता हैं। कांग्रेस में रहते हुए हुड्डा के विरोध में जो बोल नहीं पाती थी, उनकी कमियों को गिना नहीं सकती थी, अब भाजपा में वे खुलकर बोल सकती हैं। विज ने कहा कि हुड्डा के हाथों में haryana सुरक्षित रह ही नहीं सकता। भाजपा के नंबर हर मापदंड में कांग्रेस और भूपेंद्र सिंह हुड्डा की राजनीति से ऊपर है। haryana के भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष एवं राज्यसभा सदस्य सुभाष बराला ने बिजली मंत्री रणजीत सिंह के वायरल वीडियो को लेकर उन्होंने कहा कि कुछ लोगों को भाजपा के कल्चर के बारे में नहीं पता है, शायद वे भाजपा की नीतियों को समझ नहीं पाए। मुझे उनके आरोपों का जवाब देने की जरूरत नहीं है। दरअसल भाजपा जिला कार्यालय में मीडिया से बातचीत करते हुए सुभाष बराला ने हिसार से भाजपा के लोकसभा प्रत्याशी रणजीत सिंह की ओर भीतरघात को लेकर पूछे गए सवाल के जवाब में कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है।
आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव का परिणाम घोषित होने के बाद रणजीत सिंह की एक ऑडियो वायरल हुई थी। इसमें रणजीत सिंह ने सुभाष बराला, कुलदीप बिश्नोई सहित कई नेताओं पर धोखे देने के आरोप लगाए थे। वहीं ये भी बताते चले कि सुभाष बराला ने एक सवाल के जवाब में कहा कि हमारे देश की व्यवस्था ऐसी है कि लोग गुमराह हो जाते हैं। इंडिया गठबंधन अपने पूरे प्रयास के बाद भी भाजपा के बराबर सीट नहीं ले पाई। भाजपा ने अकेले अपने दम पर 240 सीटें जीती हैं। वहीं बात करें हरियाणा के मौसम की, तो हरियाणा में आज यानी 26 जून से गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद है। प्रदेश में तेज हवाओं के साथ बारिश हो सकती है। आपको बता दें कि मौसम में बदलाव होने से तापमान में कमी होगी। वहीं मौसम विभाग IMD ने हरियाणा के कुछ जिलों को छोड़कर बाकी हिस्सों में गरज चमक के साथ बारिश होने का अनुमान बताया है। मौसम में बुधवार रात से बदलाव होगा। 26 जून की रात से बदलाव के 3 दिन तक प्री मानसून की वर्षा हो सकती है। उसके साथ ही मानसून हरियाणा में प्रवेश कर सकता है। मौसम विभाग की तरफ से 3 दिन तक वर्षा का येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। इसके साथ ही 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं भी चलेंगी। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार 27 जून को प्रदेश के सिरसा, फतेहाबाद, जिंद, हिसार, भिवानी और चरखी दादरी को छोड़कर प्रदेश के बाकी जिलों में गरज चमक के साथ हल्की वर्षा हो सकती है और 28 जून को प्रदेश में गरज चमक के साथ तेज हवाएं चलेंगी। तो ये थी दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियों के साथ हरियाणा की खास खबरें। कल फिर होगी मुलाकात ऐसी ही कुछ खास खबरों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।